पिछले एपिसोड में हम direct speech अर्थात direct and indirect speech अर्थात Narration का भाग एक पढ़ चुके हैं और आज मैं लेकर आया हूँ पार्ट टू। नमस्कार, मैं भूपेंद्र पांडे अपने YouTube channel English by Bhupendra sir में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज Narration का part two, direct speech to indirect speech में चेंज करने को हम बोलते हैं चेंज the Narration. कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। यह आगे का भाग है, कुछ नई नई बातें हम सीखेंगे और इस तरह हम Narration के चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। Read the following sentences direct direct speech. Rajiv said man is mortal, मतलब जो मरते हैं, मतलब हर आदमी मरता है। Rajiv said that man is mortal. यहां आपने देखा कि भले यहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, लेकिन यह रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज नहीं हो रहा है, प्रेजेंट टेंस में ही है, क्योंकि ये यूनिवर्सल फैक्ट है। जो भी व्यक्ति जन्म लेता है वह मरता है, इसलिए यूनिवर्सल फैक्ट होने के कारण रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस होने के बावजूद भी ये जो रिपोर्टेड स्पीच में हम टेंस को चेंज नहीं करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है Ajay said honesty is the best policy, है ना, ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है, अजय बोलता है। Ajay said that honesty is the best policy, ये एक फ्रेज है जो हम प्रायः प्रयोग करते हैं। तो इसे क्या नियम निकल कर आता है? If the reported speech relates to some universal facts, its tense remains unchanged. मतलब man is mortal universal fact है, honesty is the best policy, ये honesty is the best policy है कि अब ये यूनिवर्सल फैक्ट है। तो जब हम यूनिवर्सल फैक्ट को direct speech से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो उसका टेंस चेंज नहीं होता है, भले ही हमारा ये रिपोर्टिंग वर्ब है पास्ट टेंस में ही क्यों ना हो। इस वर्ब को हम बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। मेरा पिछला एपिसोड आप जरूर देखिए, अगर आपने नहीं देखा है तो, तब आप आगे की बातों को समझ पाएंगे, और उसका लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही एक बात और कहना चाहूँगा कि मेरे टेंस से रिलेटेड जितने भी एपिसोड्स हैं उसको आप ज़रूर देखें, तभी आप active voice and passive voice और direct speech to indirect speech में कैसे चेंज करना है यह समझ पाएंगे। इनकी बुनियाद टेंस है। Tense is the base of both the chapters, active voice and passive voice and direct and indirect speech. ये सारे आपको मेरे प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, और इनका लिंक मैं नीचे भी दे दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं।
दूसरा, फिर हम कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। पहला एग्जांपल हमने देखा कि यूनिवर्सल फैक्ट में टेंस चेंज नहीं होता है, भले ही हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस ही क्यों ना हो। यहाँ फिर देखते हैं अनुराग सेड, तो ये जो हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है, ये रिपोर्टिंग वर्ब किस टेंस में है? पास्ट टेंस में। India became free in nineteen forty seven, Bharat कब आजाद हुआ? नाइनटीन फोर्टी सेवन में। ये सिंपल पास्ट टेंस है। Anurag said that India became free in nineteen forty seven. तो देखिए यहाँ पर हमको रूल मालूम है कि simple past tense past perfect tense में चेंज हो जाता है, लेकिन यहाँ पर यह सिंपल पास्ट है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यह सिंपल पास्ट टेंस है दूसरा भाग, लेकिन ये यहाँ पर पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पर यह पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि ये हिस्टोरिकल फैक्ट है, ये ध्यान में रखिएगा। तो इसे क्या रूल निकल कर आता है? Anurag, if the reported speech states a past historical fact, the simple past tense remains unchanged. जब हम किसी हिस्टोरिकल इवेंट के बारे में, हिस्टोरिकल फैक्ट के बारे में बात करते हैं तो उसका टेंस चेंज नहीं होता है। अगर सिंपल पास्ट में है तो सिंपल पास्ट में ही रहेगा, वह पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज नहीं होगा क्योंकि ये यूनिवर्सल फैक्ट है। फिर कुछ एग्जांपल देखते हैं। Read the following sentences. Kirti said, वास्तव में हम अभी यह देख रहे हैं कि किन परिस्थितियों में रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तब भी रिपोर्टेड स्पीच में टेंस चेंज नहीं होता है। इन एग्जांपल्स को हम अभी देख रहे हैं। Kirti said Ragini sang while Mohini danced. दो घटनाएं हुई, रागिनी ने गाना गाया गाया और मोहिनी ने डांस किया। Kirti said that Ragini sang while Mohini danced. ये दोनों भी किसमें है? सिंपल पास्ट टेंस में या पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। ये दोनों किसमें है? ये दोनों वाक्य सिंपल पास्ट टेंस में है ना। ये दोनों ही वाक्य किस टेंस में है? सिंपल पास्ट टेंस में। आपको रूल जानते हैं कि जब सिंपल पास्ट टेंस में कोई सेंटेंस रहता है डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में, तब जब हम उसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं तो simple past past perfect tense में चेंज हो जाता है। लेकिन यहाँ पर क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि दो घटनाएं हो रही है, एक साथ दो घटनाएं हो रही है। इसी प्रकार एक एग्जाम्पल देखते हैं। Akash said Arjun was studying while Abhijay was playing. Akash बोलता है कि अनुज जब पढ़ाई कर रहा था उसी समय अभिजय क्या कर रहा था? खेल रहा था। मतलब दो घटनाएं साथ ही साथ चल रही थी, तो इनडायरेक्ट स्पीच हो गया। Akshay said that Anuj was studying while Abhijay was playing.
मतलब जब आकाश पढ़ाई कर रहा, अनुज पढ़ाई कर रहा था तो अभिजय क्या कर रहा था? खेल रहा था। आपको मालूम है कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस किसमें चेंज हो जाता है? पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में चेंज हो जाता है अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो। लेकिन यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब भले ही हमारा पास्ट टेंस में है, लेकिन यहाँ पर जो हमारा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है रिपोर्टेड स्पीच में वह चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ दो घटनाएं साथ ही साथ हो रही है। यहाँ वाइल जुड़ा हुआ है, वाइल ये कनेक्टर जुड़ा हुआ है, मतलब दो घटनाएं एक ही साथ हो रही है। Akash said that Anuj was studying while Abhijay was playing, और ये किस टेंस में है? पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। Past continuous past continuous tense है। तो अब इससे क्या रूल निकल कर आ रहा है? Rule three, the simple past और the past continuous tense is not change if the reported speech states two actions that took place at the same time. भले ही हमारा रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, लेकिन यदि दो घटनाएं एक ही साथ हो रही हैं पास्ट टेंस में, तब उसका टेंस चेंज नहीं होता है। यदि सिंपल पास्ट टेंस है तो सिंपल पास्ट ही रहेगा, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस रहेगा। तो यहाँ पर टेंस चेंज करने की जरूरत नहीं है। फिर एक हम एग्जांपल देखते हैं। Read the following sentence sentences. Direct, Gagan said Ravi could not lift the box. Ravi box को नहीं उठा सका। तो देखिए कैन का पास्ट फॉर्म could आ गया, कैन का पास्ट फॉर्म क्या आ गया? कुड. ये एक मॉडल है, आपको पता है मॉडल है can, can का कुड जो एबिलिटी बताता है। Gagan said that Ravi could not lift the box, ये कुड यहाँ पर चेंज नहीं हुआ है। वैसे ही Direct फिर देखते हैं, she said they might, ये माइट भी क्या है? मे का पास्ट फॉर्म है, मे का पास्ट फॉर्म है might. She said they might say stay a little longer, वो क्या बोलती है कि वह थोड़ी देर और ठहर सकते थे, वो यदि यदि चाहते तो थोड़ी देर और रुक सकते थे, लेकिन वो चले गए। तो मे का पास्ट फॉर्म है might. She said that they might stay a little longer, है ना। तो भले ही हमारा रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है? पास्ट टेंस में है। दोनों में हमारा रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है? पास्ट टेंस में है, लेकिन यहाँ पर माइट चेंज नहीं हो रहा है। यहाँ पर भी माइट है, ऊपर भी माइट है और नीचे भी माइट है। क्यों चेंज नहीं हो रहा है? देखिए rule, when the verb in the direct speech is the past tense of an auxiliary, no change is necessary. मतलब ये जो मॉडल्स है है ना, ये जो मॉडल मे का माइट है और कैन का कुड है, तो ये मॉडल ऑक्सिलरी का पास्ट टेंस है। तो इस टाइप की परिस्थितियों में ये इसका कोई टेंस चेंज नहीं होगा। माइट है तो माइट ही रहेगा, कुड है तो कुड ही रहेगा, वुड है तो वुड ही रहेगा।
आगे देखते हैं, अब वाक्य कितने प्रकार के होते हैं। अब हमको देखना, अभी हमने जनरल रूल्स देख लिया कि जब किसी सेंटेंस को हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं, तो किन किन बातों का ध्यान रखना है कि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है तो कैसे चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच कैसे चेंज होगा, यदि फ्यूचर टेंस में है रिपोर्टिंग वर्ब तो कैसे चेंज होगा, किन परिस्थितियों में किस टाइप के चेंजेस आएंगे, अभी तक हम देख चुके हैं। अब आपको पता है कि जो सेंटेंस होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। तो पहले हम देखते हैं अर्थ के आधार पर, है ना। According to their meaning and sense there are five kinds of sentences. Sentence मतलब होता है वाक्य। काइंड्स ऑफ सेंटेंस, अर्थ के आधार पर वाक्य पांच प्रकार के होते हैं। According to their meaning, according to their sense, the tenses are of five kinds. आपको मालूम है sentence is a group of words that makes a complete sense. शब्द वाक्य क्या होते हैं? शब्दों का ऐसा समूह होता है जिसका एक निश्चित अर्थ निकलता है। अर्थ के आधार पर क्या होते हैं सेंटेंस? पांच प्रकार के होते हैं। पहला है असर्टिव सेंटेंस, इसको डिक्लेरेटिव सेंटेंस भी कहते हैं। इसके द्वारा कोई स्टेटमेंट दिया जाता है, कोई कथन किया जाता है, और जो कथन है वह तो सकारात्मक होगा या फिर नकारात्मक होगा। मतलब स्टेटमेंट या तो अफर्मेटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा, है ना। ये अफर्मेटिव मतलब सकारात्मक, नेगेटिव मतलब नकारात्मक। इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव सेंटेंस में हम प्रश्न पूछते हैं, what is your name, where do you live, तो इसके द्वारा प्रश्न पूछा जाता है। मतलब हम देखेंगे कि अलग अलग प्रकार के सेंटेंसेस को हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करेंगे या रिपोर्टेड स्पीच में कैसे चेंज करेंगे। इंपेरेटिव सेंटेंस किसको बोलते हैं? जिसमें कोई कमांड, कमांड मतलब जैसे सैनिक वगैरह को कमांड मिलता है, command order, command order request advice, किसी को सलाह देते हैं, किसी से विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, किसी को आदेश देते हैं, इसको हम बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। ऑप्टेटिव सेंटेंस किसको बोलते हैं? Prayer and wish. Optative sentence में जैसे बोलते हैं may you live long, good morning, है ना, तो इसको हम बोलते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस, जिसमें हम कोई प्रेयर करते हैं, कोई प्रार्थना करते हैं भगवान से, या फिर किसी को हम बधाई वगैरह देते हैं, विश करते हैं उसके लिए, है ना, may you live long, like that. Exclamatory sentence किसको बोलते हैं? The sentence which expresses some sudden feelings of mind as joy, sorrow, surprise, suspicion, hate, applause, wonder etcetera. मतलब हमारे मन में जो अचानक उठने वाले मनोभाव हैं, जो तेजी से उठते हैं, जैसे हम बहुत खुश होते हैं, बहुत दुखी होते हैं, आश्चर्यचकित हो जाते हैं, किसी पर संदेह व्यक्त करते हैं, किसी से घृणा करते हैं, किसी की तारीफ करते हैं, प्रशंसा करते हैं और आश्चर्यचकित हो जाते हैं, तो इसको हम बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, आश्चर्यजनक वाक्य।
अब हम देखेंगे कि इन अलग अलग जो वेराइटीज हैं, अलग अलग वेराइटीज के जो सेंटेंसेज हैं, उनको हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करेंगे। सबसे पहले हम पहला लेते हैं कन्वर्सेशन ऑफ असर्टिव सेंटेंस। वास्तव में जो एग्जाम्स में आता है वो कन्वर्सेशन ही है, क्योंकि किसी का हम स्टेटमेंट को बता रहे हैं कि उसने क्या कहा, इसलिए इसको मैंने कन्वर्सेशन लिखा है। ठीक है। Abhinav said to me I have no spare time today. तो क्या हो गया, अफर्मेटिव सेंटेंस है इनडायरेक्ट स्पीच में। अभिनव टोल्ड मी, है ना, सेड टू का हो गया told. Abhinav told me that, comma को हटा के दैट लिख देना है। He had no spare time that day. Have का हो गया हैड और टुडे का हो गया that day. एक और देखते हैं direct. The boy said father I shall become an engineer one day. बच्चा अपने पिता को क्या बोलता है कि एक दिन मैं इंजीनियर बनूंगा। The boy told his father, ये फादर जो अंदर था उसको हमने बाहर ले लिया। ये आप ध्यान में रखिएगा कि जिसको हम एड्रेस करते हैं ना, जो भी व्यक्ति है जिसको हम एड्रेस कर रहे हैं या बोलने वाला जो एड्रेस कर रहा है, तो वह यहाँ पर क्या आ जाता है, वो बन जाता है ऑब्जेक्ट। ये क्या बन जाता है, यह रिपोर्टिंग वर्ब का बन जाता है ऑब्जेक्ट। ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है टोल्ड, यहाँ पर यहाँ पर सेड है ना। The boy said father, the boy said to his father, इसका मतलब है the boy said to his father I shall become an engineer one day. तो क्या होगा, the boy told his father that he would become an engineer one day. I का हो गया ही, क्योंकि बच्चा बोल रहा है कि एक दिन वह इंजीनियर बनेगा। आपको मालूम है कि जब फर्स्ट पर्सन यहाँ रहता है तो यह सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, पिछला हमने एपिसोड में देखा हुआ है। इसके बाद the boy told his father that he would become an engineer one day. Direct speech, the sage, sage मतलब साधु सन्यासी लोग, the sage said to the gathering, मतलब जो भक्त वहां इकट्ठा हुए थे उनको साधु ने क्या कहा, virtue is its own reward, गुणों का अपना ही खुद अपना मूल्य है। Virtue is its own reward. The sage told the gathering that virtue is its own reward, है ना। ये सेड टू के जगह में आ गया टोल्ड, और गैदरिंग तो हो गया object. Virtue is, is was, was में क्यों चेंज नहीं हुआ, क्योंकि ये एक फ्रेज है, एक यूनिवर्सल फैक्ट है, एक फ्रेज है। यहाँ ये प्रेजेंट टेंस में है और ये भी प्रेजेंट टेंस में है। ये इसलिए चेंज नहीं हुआ क्योंकि यह एक यूनिवर्सल फैक्ट है, यह एक फ्रेज है, वाक्यांश है जो कभी बदलता नहीं है। जो हमें आता है देखते हैं rules for changing an assertive sentence from direct into indirect speech. Assertive sentence मतलब जिसमें स्टेटमेंट होता है, स्टेटमेंट अफर्मेटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। ठीक है, अभी हमने खाली अफर्मेटिव देखा है, आगे हम नेगेटिव भी देख पाएंगे।
The reporting verb is change to tell, inform, answer, remark, declare, reply etcetera. Reporting verb मतलब जो टेल है, से है, सेड है, वो किसमें बदल जाता है? Tell, inform, answer, remark, declare, reply etcetera. तो ये प्रेजेंट टेंस में मैंने लिखा है, अगर पास्ट टेंस है तो क्या हो जाएगा? Told, informed, answered, remarked, declared, replied etcetera. The conjunction that is used to connect the reported speech with the principal clause. आपको मालूम है कि हमको हमेशा रिपोर्टेड स्पीच में यहाँ पर ऐसी इस टाइप के सेंटेंसेस में कॉमा को हटाकर कॉमा के जगह में दैट लिखना पड़ता है। दैट के बाद क्या है? दैट लिखने के बाद दोनों भाग आपस में जुड़ जाते हैं, तो कंजंक्शन that का प्रयोग करना है कॉमा की जगह में। Third, a noun used as a word of address is made the object of the reporting verb. तो जो नाउन वहां पर आया या फादर वाले एग्जांपल में आप देखेंगे, ये देखिए वो बोलता अपने पिता को बोलता है ना बच्चा, फादर I will become, कहाँ एक मिनट, ये देखिए फादर, ये जो फादर है तो यहाँ पर ये आपके यहाँ पर क्या बन गया? ऑब्जेक्ट बन गया। यहाँ जो फादर है ना, ये फादर को एड्रेस कर रहा है, बच्चा किसको संबोधित कर रहा है? अपने पिता को, फादर को, तो यहाँ पर वो ऑब्जेक्ट बन जाता है। वही नियम बता रहा है कि a noun used as a word of address, मतलब जिसको हम संबोधित कर रहे हैं वह रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाता है। और चौथा है the objective form of the noun और pronoun me, us, you, him, her, them is used after told. Told के बाद अगर said to me, said to him, said to us ऐसा कुछ आता है तो उस प्रोनाउन को हम क्या बोलते हैं? वह रिपोर्टिंग वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाता है। The objective form of the noun और प्रोनाउन, ऑब्जेक्टिव फॉर्म कौन सा होता है नाउन या प्रोनाउन का? Me, us, you, him, her, them is used after told. Told के बाद पता ही है आपको, टोल्ड के बाद टू नहीं लगता है, टोल्ड के बाद कभी टू नहीं लगता, टोल्ड के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्टिव लगता है, है ना, एक ऑब्जेक्टिव आपको लगाना है। तो इस तरह हमने देखा कि असर्टिव असर्टिव सेंटेंस जो कि निगेटिव भी हो सकते हैं, अफर्मेटिव भी हो सकते हैं, उसको हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करते हैं। फिर बाकी जो हमारे वेराइटीज़ हैं, अलग अलग वेराइटीज़, उनको हम अगले एपिसोड में देखेंगे, है ना। अर्थ के आधार पर जो पांच प्रकार के सेंटेंस होते हैं, यह पहला भाग हमने कंप्लीट कर लिया। This is important from the examination point of view. अब हम आगे के एपिसोड्स में देखेंगे इंटरोगेटिव सेंटेंस को कैसे चेंज करना है, इंपेरेटिव सेंटेंस को डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करना है, ऑपरेटिव सेंटेंस जिसमें हम प्रेयर मतलब प्रार्थना करते हैं, इच्छा जाहिर करते हैं, इच्छा सूचक वाक्यों को कैसे चेंज करते हैं, और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, जिसमें हम आश्चर्य व्यक्त करते हैं, दुख व्यक्त करते हैं, उत्साह या खुशी व्यक्त करते हैं, ऐसे सेंटेंसेस को डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करेंगे। तो निश्चित रूप से मेरा यह एपिसोड आप लोगों को अच्छा लगे लग रहा होगा और आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आज का यह मेरा एपिसोड कैसा लगा और इसे आप कंटिन्यू देखते रहें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। Thank you so much.